नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में ओपो रैनो 5 प्रो 5G वर्सस गूगल पिक्सल 6A 5G का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो रैनो 5 प्रो 5G में 6.29 इंच जबकि पिक्सल 6A 5G में 5.99 इंच की लेंथ मिलती है जोकि रैनो 5 प्रो 5G से कम है बात करें तो रैनो 5 प्रो 5G में 2.88 इंच जबकि पिक्सल 6A 5G में 2.83 इंच की विद्ध मिलती है जोकि रैनो 5 प्रो 5G से कम है बात करे थिकनेश की तो RANO5 Pro 5G में 0.3 इंच जबकी Pixel 6a 5G में 0.35 इंच की थिकनेस मिलती है जो की RANO5 Pro 5G से ज्यादा है अब बात करते है वेट की तो RANO5 Pro 5G में 173 ग्राम्स जबकी Pixel 6a 5G में 178 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जो की Rano 5 Pro 5G से ज्यादा है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को compare करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Rano 5 Pro 5G में Super AMO LED जबकी Pixel 6A 5G में OLED की डिस्प्ले मिलती है Aspect Ratio दोनों फोन में सेम ही 20 Ratio 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो Rano 5 Pro 5G में 6.55 इंचस जबकी Pixel 6A 5G में 6.1 इंचस मिलती है डिस्प्ले रेजलूशन दोनों फोन में सेम ही 1080 by 2400 मिलता है Screen to Body Ratio Rano 5 Pro 5G में 88.6 एक प्रतिशत जबकी Pixel 6A 5G में 82.2 एक प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो Rano 5 Pro 5G में 402 प्रतिश जबकी Pixel 6A 5G में 431 प्रतिश मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशताएं की जोकी Mobile Phone का महत्वपूर्ण हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैंन कैमरा की तो Rano 5 Pro 5G में 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera, Macro Camera और आखर में Mono Camera देखने को मिलता है और Pixel 6A 5G की बात करें तो इसमें 2 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera और आखिर में अल्ट्रा वाइड अंगल कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो दोनों फोन में आठ डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रन्ट कैमरा यानि की सेल्फी कैमरा की तो दोनों फोन में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की चार डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं हाड़वेर में सबसे पहेले CPU जोकी स्पीट के हिसाब से देखा जाये तो फोन में सबसे इंपोर्टेंट पार्ट है उसकी डिटेल्स देखते हैं GPU की बात करें तो, Trano 5 Pro 5G में Mali G77 MC9 जबकी Pixel 6a 5G में Mali G78 MP20 मिलता है चिप सेट की बात करें तो, Trano 5 Pro 5G में MediaTek Dimensity 1000 PLUS MT6889Z और Pixel 6a 5G में Google Tensor मिलता है बात करें RAM की तो, Trano 5 Pro 5G में 8GB जबकी Pixel 6a 5G में 6GB RAM मिलती है बात करें Internal Memory जिसको हम Storage भी कहते हैं वो दोनों फोन में सेम ही 128GB Storage मिलती है Expandable Memory दोनों फोन में नहीं है Operating System की बात करें तो, Trano 5 Pro 5G में Android V11 जबकी Pixel 6a 5G में Android V12 देखने को मिलती है बाटरी, Trano 5 Pro 5G में 4350MH जबकी Pixel 6a 5G में 4306MH देखने को मिलती है अई अब Main Feature को देखते है Colors की बात करें तो, Trano 5 Pro 5G में 2 Colors जबकी Pixel 6a 5G में 3 Colors ओप्शन मिलते है सब इन्फोमेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो, Trano 5 Pro 5G 8GB RAM 128GB स्टोरेज के साथ 32,490 में मिल जाता है और बात करें Pixel 6a 5G की तो, वो 6GB RAM 128GB स्टोरेज के साथ 43,999 में मिलता है दोस्तों अब बात करते हैं Prans and Cons यानि की फाइदे और नुकसान की तो, Oppo Rano 5 Pro 5G में 4 फाइदे और 2 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Google Pixel 6a 5G की तो उसमें 7 फाइदे और 2 नुकसान देखने को मिलता है फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो, डिस्प्ले में Rano 5 Pro 5G आगे है में कैमरा में दोनों फोन सेम ही है, फ्रन्ट सेल्फी कैमरा में दोनों फोन सेम ही है परफॉर्मेंस में Rano 5 Pro 5G आगे है दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें Moto G71 5G है, दुसरा Realme GT 2 Pro 5G है, तीसरा Vivo V23 Pro 5G है और लास्ट कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें Realme GT Neo 3 5G 150W है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना